नमस्कार, मेरे YouTube channel में आप सबों का स्वागत है। आज मैं सांभर मस बनाऊँगी, जो झटपट में ही बनाऊँगी और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी दोनों बनेगा। जैसा कि देख रहे हैं कितनी सारी सब्जियाँ मैं इसमें डाली हूँ, तो सब्जी काफ़ी हेल्दी होता है खाने में। तो सारा सब्जी भी पड़ा हुआ है, दाल भी है और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। मैं एक ही साथ सारा कुछ डाल करके छः सात सीटी लगा दी हूँ और फिर तड़का लगाई तो काफ़ी टेस्टी भी बना है। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट भी करें और वीडियो पूरा देखें। बहुत ही अलग तरीके का मैं बना रही हूँ। इसके लिए सबसे
ये अरहर की दाल है, इसको चार पाँच पानी से धो दूँगी ताकि इसमें जितना डस्ट या पाउडर मिला हो वो धुल जाए। और तब इसमें आधा गिलास दाल लूँगी तो दो गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल के नमक हल्दी डाल करके सीटी लगाऊँगी। सात से आठ सीटी लगाऊँगी इसमें।
ये बैगन, मूली, भिंडी, आलू, सीम, बीन्स, सीताफल, टमाटर, जो भी सब्जी घर में रहेगा वो इसके जगह पे लौकी या जो भी है मेरे पास अभी ये सब है तो ये सब चीज़ थोड़ा थोड़ा करके आ तीन चार हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार लें। सारे को धो करके काट लूँगी, थोड़ा थोड़ा सा करके लूँगी। सारे का टेस्ट हमें डालना है और इसके पास करी पत्ता डालूँगी। ये सारा सब्जी, ये नहीं कि यही सब्जी हम डालेंगे, हमारे घर में जो भी दूसरा भी सब्जी रहेगा वो भी हम डाल सकते हैं।
ये सांभर मसाला है जो मार्केट में मिलता है, नमक और हल्दी है। दाल को पाँच छः पानी से मैं धो दी, उसमें ये करी पत्ता भी धो करके डाली। ये सीताफल है, इसको भी काट करके सारे को कुकर में कुकर में डाल करके छः सात सीटी लगा दूँगी।
ये चढ़ा दी हूँ और सात आठ सीटी ये लग गया है। अब मैं इसको ठंडा कर लूँगी, फिर निकालूँगी। ये गैस इसका निकल गया है, ठंडा हो गया है। अब इसको निकाल करके खौला लेती हूँ दो मिनट इसी में और तो बस ये बनकर तैयार हो गया। आप लोग भी ज़रूर बनाइए।
देखिए ये निकाल ली मैं, कितना अच्छा लग रहा है ये देख करके और ढेर सारा सब्ज़ी इसमें पड़ा है जिससे काफ़ी हेल्दी भी है। आप लोग भी ज़रूर बनाइए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।